अस्सलाम वालेकुम। आज हम देखेंगे कि urdu ka merit कितना बनेगा। काफ़ी इस पर डिबेट चल रही है, बड़ी फेसबुक पर, सोशल मीडिया पर बड़ी बहस हो रही है कि urdu ka merit कितना बनेगा। कोई 80 प्लस कह रहा है, कोई 85 कह रहा है, कोई 90 प्लस कह रहा है, कोई 70 कह रहा है, कोई 60 कह रहा है। तो इस तरह फीमेल का मेरिट कितना बनेगा उस पर भी काफ़ी दिलचस्प डिबेट हो रही है। कोई 40 पे कहता है, कोई 50 पे, कोई 70 पे, मतलब मुख्तलिफ आइडियाज़ हैं। हम इसका मेरिट देखते हैं। एक तो जो एक्सपर्ट्स हैं, माहिरीन हैं, उनकी नज़र में कितना मेरिट बनेगा, और दूसरा हम कुछ पेपर का एनालिसिस करते हैं। पेपर का एनालिसिस करते हैं कि पेपर कितना मुश्किल था, कितना पोर्शन उसका आसान था, उस पेपर के हिसाब से कितना मेरिट बनेगा। और फिर हम देखते हैं कि पिछले जो लेक्चरर के पेपर हुए हैं, जैसे बायो का हुआ, मैथ का हुआ, केमिस्ट्री का हुआ, इंग्लिश का हुआ, उनका मेरिट पीपीएस कितना मेरिट मिनिमम या मैक्सिमम बन रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि बॉयज़ का पेपर चेक करते हैं। बॉयज़ के पेपर में आ, क्या चीज़ ज़्यादा मुश्किल थी, क्या आसान थी। बॉयज़ के पेपर में अगर देखें, फर्स्ट ऑफ ऑल जीके देखते हैं, तो जीके में उनके बीस सवाल थे, जिनमें से आठ से नौ आठ से नौ वो क्वेश्चन थे जो वो बच्चे हल किए जिनकी जीके का तैयारी भी थी। आठ से नौ क्वेश्चन जो थे ना, वो मैक्सिमम क्वेश्चन हैं जो तकरीबन एक टॉपर्स जो बच्चा टॉप आ रहा है उसने हल किए। मतलब काफ़ी मुश्किल था जीके, बॉयज़ का जीके काफ़ी मुश्किल था कि आठ नौ ऑप्शन सिर्फ वो बंदा सॉल्व कर रहा है जिसके जीके अच्छा है। लेकिन दूसरे ऑप्शन पे आते हैं। आगे हमारे पास पेपर आ जाता है इसका दूसरा पेपर आ गया, जिसमें अगर हम देखें उर्दू का जो अस्सी नंबर का पेपर है तो उसमें पचास नंबर ज़्यादा मुश्किल नहीं थे, पचास नंबर कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं थे। जिसने तैयारी नहीं भी की ना, उसने सिर्फ एम ए किया हुआ है रेगुलर, अच्छे तरीके से एम ए किया है, तो वो पचास नंबर इजीली वो कवर कर सकता है। बाकी इसके नंबर रह गया दस नंबर तो जो थे ना वो वाकई टफ नंबर पेपर था, जो मतलब आप कह लें कि उस पर बहुत ज़्यादा एफर्ट की ज़रूरत थी या उस पर मज़ीद अभी पढ़ने की ज़रूरत थी, जो अच्छी तरह हल नहीं हो सका। बाकी जो बीस नंबर का पेपर था, मतलब ये आ, आ, ये हो गया पचास और दस साठ और बाकी बीस नंबर, बीस नंबर का जो पेपर था ना वो थोड़ा सा था, आपको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करना है, थोड़ा सा आपको उसके बारे में थोड़ा सा सोचना पड़ेगा और आप उसे हल कर सकते थे। इस तरह ये अस्सी नंबर पेपर हो गया। लेकिन अब हम देखते हैं इसका मेरिट कितना बनेगा। मेरिट जो है ना इसका जो बनेगा वो 65 के राउंड अबाउट है। 65 के राउंड अबाउट इसका मेरिट बनेगा। सिक्सटी सिक्स सेवन भी हो सकता है और सिक्सटी टू थ्री भी हो सकता है, पॉसिबिलिटी है। इस इसलिए जिनके नंबर 70 या 65 से प्लस बन रहे हैं वो बच्चे तो जनाब अपनी इंटरव्यू की तैयारी शुरू कर दें। और जिनके नंबर जो है ना इससे नीचे हैं, यानी 60 से प्लस हैं, 62 3 4 5 आ सकते हैं, वो जनाब पुरउम्मीद रहें, हिम्मत ना हारें और अपना जहन बनाए रखें। और जिनके 60 से नीचे हैं उन्हें चाहिए कि अभी से अपनी एक दोबारा से तैयारी शुरू कर दें, क्योंकि आगे एस एस टी की सीटें आने वाली है। तो इस तरह जो urdu का बॉयज़ का मेल का है ना मेरिट, फाइनली मेरिट जो मिनिमम मेरिट होगा वो 65 पॉसिबिलिटी है, 67, 66, 67 या 62, 3 तक भी, मतलब इसके राउंड अबाउट 65 के ऊपर नीचे रहेगा और इसके मैक्सिमम 80, 80 तक जाएगा मेरिट मैक्सिमम, मतलब जो टॉप होगा वो 80, 80 और 85 के दरमियान इसके 5-7 कैंडिडेट आ सकते हैं, लेकिन मेजोरिटी जो है ना वो 70 के फिगर में रहेगी, लेकिन मिनिमम जो है ना वो 65 के फिगर आएगा। तो इस तरह आगे हम देखते हैं, सॉरी आगे देखते हैं हम इसका गर्ल्स का देखते हैं। गर्ल्स का पेपर बॉयज़ के पेपर से अगर हम एनालिसिस ठीक करें तो गर्ल्स का पेपर बॉयज़ के पेपर से थोड़ा ज़्यादा मुश्किल था, उनके पेपर थोड़ा ज़्यादा मुश्किल है। उसमें जो जीके था वो भी मुश्किल जीके था, उसमें जो आता है उनका जीके भी उनका मुश्किल आ रहा है। और फिर उनका देखें अगर हम दूसरी जो उनके मेमोरी रिसर्च चाहते हैं, जैसे उनके डेट्स काफ़ी पूछी हुई हैं, किसी की डेट ऑफ बर्थ पूछी हुई है, 2-3 सवाल आए हुए हैं जो कि बॉयज़ के पेपर में नहीं आए, तो उनके पेपर में वो वो सवाल भी आए हुए, date of birth, date of death पूछी हुई है। फिर इकबाल पर काफ़ी 3 4 5 के 5 6 सवाल इकबाल के हवाले से आए। फिर इस तरह नूमी राशिद के हवाले से सवाल आ गया, नज़मों का आ गया, फिर ये पूछा हुआ है दिबाचा किसका लिखा हुआ है। तो इस तरह थोड़ा सा उनका पेपर एनालिसिस करें तो वो बॉयज़ के पेपर से थोड़ा मुश्किल पेपर था। फिर उनका अगर देखें आसान पेपर उनका 40 नंबर का था, 40 नंबर वो भी जिसने एमए का अच्छा सिलेबस पढ़ा वो कवर कर सकता है। और जो है ना 20 नंबर का पेपर वो था उनका अंडरस्टैंडिंग वाला, थोड़ा सा उन्होंने जोर लगाना था, अपनी एनर्जी थोड़ी सी उस पर स्पेंड करनी थी और वो 20 नंबर पेपर कवर कर सकते हैं। लेकिन बाकी जो 20 नंबर पेपर था वो थोड़ा सा आप कह लें रूटीन से हट के था, अंडरस्टैंडिंग के लिए काफ़ी मुश्किल था, आप कह लें टिपिकल पेपर था 20 नंबर का। और उनके जीके भी बॉयज़ के जीके से थोड़ा ज़्यादा मुश्किल था, और वैसे भी गर्ल्स के जीके इतना अच्छा भी नहीं होता, इसलिए जीके में वो बिल्कुल ही स्लो रही होंगी। माना कि उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, उनकी कंपटीशन ज़्यादा है, सीटें उनकी बॉयज़ से कम है, लेकिन उसके बावजूद उनका मेरिट कम बनेगा, क्योंकि उनका पेपर की जो एनालिसिस है ना वो काफ़ी टफ पेपर है, मतलब बॉयज़ की निस्बत से मुश्किल पेपर है, और फिर उनका जीके भी मुश्किल है, तो उस हिसाब से उनका जो मेरिट है वो 55 तक रहेगा। तो गर्ल्स के जो मेरिट है ना वो 55 के ऊपर नीचे हो सकता है, एक दो नंबर ऊपर नीचे हो सकते हैं। तो जिन गर्ल्स के नंबर 55 से प्लस हैं वो तो यकीन रखें और मुतमिन रहें और तैयारी शुरू करें अपने इंटरव्यू की, और जिनके 55 से नीचे दो एक दो नंबर हो सकते हैं वो भी मुतमिन रहें और उम्मीद रखें अल्लाह बेहतर करेगा। और लेकिन जो जिनके 50 से नीचे हैं वो तो जनाब अभी से ही अपना जहन बना लें और तैयारी शुरू करें अपने अगले एग्ज़ाम की, जो एसएसटी की सीटें आने वाली हैं। अभी वो अनएक्सपेक्टेड है कि कब तक आएँ, लेकिन उनकी एक्सपेक्टेशन है कि वो जल्दी आएंगी, ठीक है। तो ये था आज के पेपर का एनालिसिस मुख्तलिफ मेल और फीमेल का। तो मेल का फाइनल मेरिट बनेगा 65 के ऊपर नीचे एक दो नंबर, और फीमेल का बनेगा 55 के ऊपर नीचे बनेगा। तो ठीक है, आप अपने नंबर्स देखें। अगर किसी को पेपर्स नहीं अवेल है तो ये लिंक है एक FZ Studio of Knowlege एक चैनल का नाम है, तो आप उससे अपने पेपर्स सर्च कर सकते हैं। बॉयज़ भी और फीमेल भी अपने अपने पेपर्स देख सकते हैं, अपने नंबर्स का आइडिया लगा सकते हैं, क्योंकि वहां पर दोनों के पेपर ही मेल का और फीमेल का कंप्लीट सॉल्व पेपर वहां पर पड़ा है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।